नमस्कार, मैं Rajesh kumar फिर आपको अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। चलिए एक्सरसाइज 1.2 का क्वेश्चन नंबर 4 हम सॉल्व कर लेते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 जो है वो लिखा हुआ है, fill in the blanks to make the following statement true. इस स्टेटमेंट को ट्रू करने के लिए जो फिल इन द ब्लैंक्स है, जो ब्लैंक्स है उसमें हमको डिजिट को डालना है ताकि ये दोनों इक्वल हो जाए। चलिए देखते हैं, बहुत आसान है। माइनस फाइव माइनस एट, जो मिसिंग होगा वो आप उसमें डाल दीजिएगा, ये आपका सवाल आराम से बन जाएगा। देखिए माइनस एट आपको दिख रहा है, माइनस फाइव आपको मिसिंग लग रहा है, आप माइनस फाइव को यहाँ पे डाल दीजिए, ये आपका सॉल्व हो गया। अब देखिए माइनस फिफ्टी थ्री में क्या जोड़िएगा कि माइनस फिफ्टी थ्री ही आ जाए। तो आप पढ़े हैं कि अगर किसी भी संख्या में हम ज़ीरो को जोड़ देते हैं तो वो उतना ही रह जाता है। तो माइनस फिफ्टी थ्री में हम ज़ीरो को जोड़ देंगे तो माइनस फिफ्टी थ्री ही आ जाएगा। उसके बाद आपने एडिटिव इनवर्स भी पढ़ा था, जिसमें दो संख्याओं को जोड़ते हैं तो ज़ीरो आ जाता है। तो सेवनटीन में हमको क्या जोड़ दें कि ज़ीरो आंसर आ जाए, तो ठीक इसका अपोजिट संख्या को हम जोड़ देते हैं, यानी माइनस सेवनटीन को अगर हम इसमें जोड़ दें तो मेरा ज़ीरो आ जाएगा। अब क्वेश्चन फोर की तरफ बढ़ते हैं। फोर में कुछ नहीं करना है आपको। फोर में आप देख रहे होंगे तीन डिजिट दिया हुआ है, यहाँ भी तीन डिजिट है, एक डिजिट यहाँ पे मिसिंग है जो फिल इन द ब्लैंक्स है जिसमें हमको भरना है। तो आप ये कीजिएगा कि ये देखिएगा कि इस तीन डिजिट में जो डिजिट आपको नहीं दिख रहा हो वही डिजिट को इसमें डाल दीजिएगा। थर्टीन आपको दिख रहा है, माइनस ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व है, माइनस सेवन नहीं है, इसलिए यहाँ माइनस सेवन हम भर देंगे। ठीक उसी तरह से क्वेश्चन नंबर फाइव है, उसमें भी एक डिजिट आपको मिसिंग दिख रहा होगा। लेफ्ट हैंड साइड में हम एल एच एस और आर एच एस में देखेंगे, जिधर हमको नहीं दिख रहा है वो डिजिट को हम उधर ले जाकर रख देंगे। माइनस फोर आपको दिख रहा होगा, फिफ्टीन भी दिख रहा है, माइनस थ्री आपको नहीं दिख रहा है, तो माइनस थ्री को आप यहाँ रख देंगे। इस तरह से आज हमारा एक्सरसाइज 1.2 कंप्लीट हुआ। अब हम इससे आगे बढ़ेंगे।